तुर्की के जंगलात में लगने वाली आग पर काबू पाने की जिद्दोजहद छठे रोज भी जारी है। हुक्काम ने इतवार को रात गए ऐलान किया था कि इसने 35 सूबों में एक सौ उनतीस मुकामात पर लगने वाली जंगल की आग में से 122 पर काबू पा लिया है। अलबत्ता मनावगात और मारमरीस में आग अभी लगी हुई है और मरने वालों की कुल तादाद भी आठ तक पहुँच चुकी है। मैदान अमल में मौजूद आग बुझाने वाला अमला खुसूसी हवाई जहाज़ों और हेलीकॉप्टरों की मदद के ज़रिए आग पर काबू पाने की सर तोड़ कोशिश कर रहा है, लेकिन फ़िज़ाई मदद रात के वक्त रोक दी जाती है। पीर की सुबह इन तैयारों और हेलीकॉप्टरों ने सूबाई मुगला के इलाकों मारमारीस और कोई चेगेज में अपना काम दोबारा शुरू कर दिया। यहाँ तेज़ हवाओं ने आग को मजीद फैलाया है और अब ये तेज़ी से दीगर इलाकों की जानिब फैल रही है। कोई चेगेज का देही इलाका इस वक्त आग की जद में आने के खतरे से दो चार है। मनावगात में सूरत हाल मजीद संगीन हो गई है, जहाँ आग लगने के नए वाकयात पेश आए हैं। इतवार की सुबह को गोंदागदों के इलाके में नई आग भड़की थी, जो पहले ही गुज़िश्ता हफ़्ते लगने वाली आग को बुझाने की कोशिशें कर रहा था। मुकामी अफराद भी आग बुझाने के अमल में हिस्सा ले रहे हैं। चंद इलाकों में लोगों ने जंगलात के करीब निगरानी और गश्त का अमल शुरू कर दिया है, क्योंकि ये शुबा है कि आतिश ज़नी यानी जानबूझकर आग लगाने की हरकत की जा रही है। मनावगात और दीगर इलाकों और सूबों में आग लगने के असबाब जानने के लिए तहकीकात की जा रही हैं, क्योंकि हुकाम को शुबा है कि दहशतगर्द ग्रुप पी के के इसमें मुलव्विस हो सकता है। गोंदाउगदो के बासी मुस्तफ़ा यलमास के मुताबिक उन्होंने चंद दीगर मुकामी अफराद के साथ दो अफराद को आग लगाते हुए देखा कि जो बाद में पूरे जंगल में फैल गई। मनावगात में पहली आग चार मुख्तलिफ़ मुकामात पर लगी थी। अगले छः रोज़ के दौरान ये आठ मुख्तलिफ़ मुकामात पर फैली। ये आग आबादियों तक पहुँची कि जो जलकर खाकस्तर हो चुकी हैं और सैकड़ों लोग बेघर हो गए हैं। हुकूमत ऐसे अफराद को हंगामी नकद इमदाद फराहम कर रही है और इनको नए घर बना कर देने का वादा किया गया था। एक आग जनूब मगरबी तुर्की के मशहूर तरीन सियाहती इलाके बोदरोम में भी लगी थी, जो जल्द ही चार देही इलाकों तक पहुँच गई। बड़े दरख्तों के गिरने से रास्ते बंद हो गए हैं और मुतासरा इलाकों तक पहुँचने में दुश्वारी का सामना है।